शाहजहांपुर में विवादित हॉकी क्लब पर प्रशासन और भारी पुलिस बल के पहुँचने पर आज फिर हड़कंप मच गया। यहाँ प्रशासन ने हॉकी क्लब के हॉल और दुकानों को बलपूर्वक खाली करवा दिया। प्रशासन का कहना है कि विवादित हॉकी क्लब के मामले में कोर्ट से नगर निगम के पक्ष में फैसला आया है और उसके बाद उसे खाली कराया गया है। इस दौरान मौके पर भारी भीड़ भी इकट्ठा हो गई। दरअसल जिला प्रशासन ने वर्ष 2017 में हॉकी क्लब को नुजुल की जमीन बताते हुए उस पर अपने ताले डाल दिए थे। हॉकी क्लब के हाल और दुकानों को जिला प्रशासन ने अपने ताले लगाकर बंद कर दिया था। तो वहीं आज सिटी मजिस्ट्रेट और अपर नगर आयुक्त सहित भारी पुलिस बल हॉकी क्लब पहुँचा, जिसके बाद हाल और दुकानों में बंद सामान को तत्काल बाहर निकालने का आदेश दिया गया। इस दौरान विरोध करने पर भारी पुलिस बल ने भीड़ को मौके से हटा दिया। प्रशासन का कहना है कि हाल का कब्जा मुक्त कराकर उसे अब नगर निगम को सौंप दिया जाएगा।
देखिए, ये आपको हम बताएँ, ये जो हम लैंड जिस पे हम खड़े हुए हैं, एक नजूल लैंड है ये, और नजूल भूमि है। साथ ही साथ आपको ये भी बता दें कि एक वाद जो है वो 2017 में से ही ये चल रहा था, इंजंक्शन सूट था, निषेधाज्ञा वाद था, जो कि माननीय न्यायालय में यहाँ पे आ, क्या कहते हैं शाहजहाँपुर दीवानी में चला, जिसमें कि ये बताया गया कि ये आदेश हुआ कि जो कब्ज़ा हमारा था वो यथावत हमारा कब्ज़ा ही माना जाए और जो विपक्षी का जो दावा था वो खारिज था। जो जो केस है वो केस भी आपको बता दूं, टाउन हॉल हॉकी क्लब बनाम नगर पालिका परिषद शाहजहाँपुर। तो ये उनका जो है दावा वो खारिज होने के उपरांत ये हमारा अपना स्वयं का जो कब्ज़ा है, इसको हम कब्ज़े को इंश्योर कर रहे हैं, इसी को हम विधिवत अपना बनाए रखने का वो क्या कहते हैं कार्रवाई चल रही है।
तो किस तरीके अभी इंस्ट्रक्शन भी दी गई है जो लोग सामान।
इंस्ट्रक्शंस ये हैं कि अगर आपका, जैसे मैंने खोला अपना, अगर आपको कोई सामान है किसी का रखा हुआ है तो शांतिपूर्वक ले जाए, उसमें हमें कोई आपत्ति भी नहीं है।